अगला प्रश्न हमें फिर दिया गया है कि फलनों का x के सापेक्ष समाकलन ज्ञात कीजिए। अब फलन है y equal to x square log x का स्क्वायर, तो इसे हम लिख सकते हैं log of x का स्क्वायर इंटू एक्स स्क्वायर। देखिए हम लोगों ने जो सूत्र पढ़ा है I let I L A T E, इसमें लॉगरिथमिक फंक्शन है L और अलजेब्रिक फंक्शन है a। तो लॉगरिथमिक फंक्शन फर्स्ट आ रहा है, इसका मतलब ये कि इस दिए गए फलन को हम प्रथम फलन मान करके चलेंगे और इस दिए गए फलन को हम द्वितीय फलन मान करके चलेंगे। तो अब खंडशः समाकलन का सूत्र आपको पता है, integration u v d x equal to u integration sign v d x minus d by d x of u integration v d x then whole integration d x. तो माना दिए गए फलन का समाकलन है x, then integration sign log x का स्क्वायर और फिर एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो पहला फलन ये मिल गया log x का स्क्वायर, दूसरे फलन का समाकलन तो x square d x minus d by d x of log x का स्क्वायर, फिर integration sign x square d x और फिर पूरे फलन का फिर से समाकलन। ये आपको मिल गया log x का स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का समाकलन x क्यूब अपॉन थ्री, फिर माइनस इंटीग्रेशन साइन। पहली बात यह कि ये log x का स्क्वायर है तो मिल जाएगा टू log x और log x का फिर से अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई एक्स और फिर एक्स स्क्वायर का समाकलन x cube upon three d x. देखिए यहाँ से टू बाई थ्री वैनिश्ड आ जाएगा, या हम कॉमन ले सकते हैं, उसे फंक्शन के बाहर ले लेंगे तो ये log x का square then x cube by three minus two by three integration sign log x और यहाँ पर इंटू आ जाएगा एक्स स्क्वायर डी एक्स। फिर से ये दिए गए, फिर से ये जो फलन हमें प्राप्त हुआ है ये दो अलग-अलग फलनों का गुणनफल है। तो log x को हम प्रथम फलन मानेंगे और एक्स स्क्वायर को हम द्वितीय फलन मान करके सरल करेंगे। तो आगे हम इसे, इसे हम इस फंक्शन को या इस इंटीग्रेशन को हम आई टू कंसीडर करके चलेंगे। तो log x का square into x cube upon three minus two by three और इसे हम आई टू लिखते हैं। माना कि यह समीकरण एक है। अब हम आई टू के लिए सॉल्व करते हैं। I two equal to integration sign log x into x square d x.
तो पहला फलन log x, दूसरे फलन का समाकलन, फिर minus d by d x of first function log x, फिर integration x square d x और फिर इस पूरे फलन का फिर से integration. ये है log x, x square का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा x cube upon three, फिर माइनस log x का अवकलन वन बाई एक्स और एक्स स्क्वायर का समाकलन एक्स क्यूब अपॉन थ्री और फिर ये dx। आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा log, ये log x into x cube upon three, फिर माइनस वन बाई थ्री, ये देखिए थ्री कॉमन आ जाएगा x और यहाँ पर आ जाएगा एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का फिर से समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा x cube upon three plus c. तो ये मान हमें आई टू का मान प्राप्त हो चुका है। अब इस दिए गए समीकरण एक हमें जो प्राप्त हुआ था उसमें हम आई टू का मान रख देते हैं, तो आपको मिल जाएगा I equal to log x का square into x cube upon three minus two by three I two और आई टू का मान हमें ये मिला। तो log x into x cube upon three minus x cube upon nine plus c. अब ब्रैकेट ओपन कर देते हैं, जहां पर c जो है ये समाकलन नियतांक है। तो I equal to आपको मिल रहा है log x का square then x cube upon three minus two by three log x into x cube upon three minus और minus plus two by three और थ्री और नाइन का multiply two into x cube, two x cube, three और नाइन का मल्टीप्लाई ट्वेंटी सेवन और फिर minus two by three c. इस फलन को हम और सॉल्व कर सकते हैं वो कुछ इस तरीके से, log x का square x cube upon three, देखिए तीन और तीन का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा नौ, दो बटे नौ log x into x cube plus two x cube upon twenty seven और फिर इसको आप सी वन कंसीडर कर सकते हैं, जहां c one equal to two by three c one, two by three c. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने कहा गया था। अगला फलन दिया गया है log of log x upon x, इस फलन का समाकलन करना है। तो लॉगरिथमिक फंक्शन, ऊपर अंश में जो फंक्शन दिखाई दे रहा है ये लॉगरिथमिक फंक्शन है और अपॉन में x जो दिखाई दे रहा है ये अलजेब्रिक फंक्शन है। तो लॉगरिथमिक फंक्शन को हम फर्स्ट फंक्शन मान करके चलेंगे और ये जो x है इसे हम द्वितीय फलन या सेकंड फंक्शन मान करके चलेंगे। तो खंडशः समाकलन का सूत्र का उपयोग करेंगे और हम जानते हैं कि खंडशः समाकलन का सूत्र क्या होता है। माना दिए गए फलन का जो समाकलन है ये हमें i प्राप्त होता है।
तो पहला फ़ंक्शन दूसरे फ़ंक्शन का, दूसरे फ़ंक्शन का समाकलन, फिर पहले फ़ंक्शन या फलन का अवकलन, दूसरे फ़ंक्शन का समाकलन और फिर इस पूरे फ़ंक्शन का समाकलन। तो आगे जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा log of log of x, one by x का जो समाकलन है ये आपको मिल जाएगा log x, फिर माइनस इस फलन का अवकलन कर रहे हैं तो पहले मिल जाएगा वन बाई लॉग एक्स और log x का फिर से अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई एक्स और फिर वन बाई एक्स का INTEGRATION करेंगे तो मिल जाएगा आपको log x then d x. Log x और log x cancel हो जाएगा, वन बाई एक्स आएगा यहाँ पर और आपको मिल रहा है log of log of x into log x minus d x upon x. फिर से log of log of x into log x minus log x और प्लस सी। तो ये जो दिया गया फलन है उसका समाकलन हमें यह प्राप्त हुआ। प्रश्न दिया गया है कि दिए गए फलन का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। तो इसमें प्रश्न है y या फ़ंक्शन दिया गया है x into tan x into sec square x, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो आप देख पा रहे हैं कि ये एक फ़ंक्शन है, ये दूसरा फ़ंक्शन है, ये तीसरा फ़ंक्शन है। तो तीन अलग अलग फलनों का गुणनफल दिया गया है। तो इसे दो फलनों के गुणनफल में परिवर्तित करने के लिए हम प्रतिस्थापन विधि का उपयोग करेंगे। तो इसके लिए हम यह मान करके चलते हैं कि tan x जो है यह t है, माना यह समीकरण दूसरा है। तो यहाँ से जब इसे आप आगे सॉल्व करेंगे तो x equal to tan inverse t ये आपको मिल जाएगा। और यदि इस फलन के दोनों तरफ या इस समीकरण के दोनों तरफ को आप अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा sec square x d x equal to d t. माना कि ये समीकरण तीन है। अब दिए गए फलन का यदि समाकलन आई हो तो इसे हम लिखेंगे integration sign x tan x sec square x d x. अब हमने जो प्रतिस्थापन का उपयोग किया है समीकरण दो और तीन से हमें जो मिला है उसका हम प्रतिस्थापन यहाँ पर पूर्ण रूप से कर देंगे। तो देखिए sec square x d x अर्थात इस पूरे फ़ंक्शन को हम लिखेंगे डी टी, एक्स को हम लिखेंगे टेन इनवर्स टी, तो ये मिल जाएगा integration sign tan inverse t, ये एक्स का मान, और टेन एक्स को हम लिखेंगे टी, तो ये इंटू टी और ये डी टी। अब देखिए ये ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन है I L A T E, तो ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन बाद में आता है और अलजेब्रिक फ़ंक्शन पहले आता है, लेकिन आई जो होता है ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन है और ये जो टेन इनवर्स टी है ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन है। तो इसका मतलब ये कि टेन इनवर्स टी को प्रथम फलन और टी को हम द्वितीय फलन मान करके इसका हम समाकलन करेंगे। तो खंडशः समाकलन का सूत्र का उपयोग करेंगे। तो पहला पहला फलन, दूसरे फलन का समाकलन, फिर पहले फलन का अवकलन, दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे फलन का फिर से समाकलन। तो ये मिल जाएगा टेन इनवर्स टी और फिर टी का integration t square upon two, फिर माइनस टेन इनवर्स टी, ये आपको मिल जाएगा one upon one plus t square, one upon one plus t square, और फिर से टी का INTEGRATION ये मिल जाएगा टी स्क्वायर अपॉन टू और फिर ये डी टी। आगे सरल कर सकते हैं, ये टी स्क्वायर बाई टू को मैं पहले लिख रहा हूँ, तो t square by two then tan inverse t, और यहाँ से वन बाई टू इस फ़ंक्शन के INTEGRATION फ़ंक्शन के बाहर लिख सकते हैं, ये वन बाई टू। देखिए टी स्क्वायर है और upon one plus t square है, तो इसे INTEGRATION करने के लिए आ, हम थोड़ा और सरल कर लेते हैं। तो इसमें हम वन ऐड करेंगे और वन सब्सट्रैक्ट करेंगे ताकि बैलेंस बना रहे, और ये one plus t square d t हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अब ये टी स्क्वायर प्लस वन को हर के साथ अलग में और अलग भिन्न के रूप में लिखेंगे और minus one upon one plus t square को अलग लिखेंगे और फिर आगे हम सरल करेंगे। तो ये आपको मिल गया t square upon two tan inverse t minus one by two. अब देखिए ये टी स्क्वायर प्लस वन और वन प्लस टी स्क्वायर इसका समाकलन, तो ये तो वन हो गया, वन अपॉन वन, वन और उसका INTEGRATION हमें मिल जाएगा टी। फिर इसी तरीके से आगे integration sign d t upon one plus t square.
तो ये मिल गया t square upon two tan inverse t minus one by two, इसका INTEGRATION हमें मिलेगा टी और ये आपको मिल जाएगा टेन इनवर्स टी। और इस फलन के बाहर भी आप INTEGRATION साइन लगा सकते हैं, तो मैं इसके बाहर प्लस सी ऐसा अप्लाई कर रहा हूँ, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। अब जहाँ पर हमने टी लिखा है उसे हम टेन एक्स से इंटरचेंज कर देते हैं या फिर परिवर्तित कर देते हैं, तो जो फलन है हमें मूल रूप में प्राप्त हो जाएगा। तो टी स्क्वायर अर्थात अर्थात tan square x upon two और टेन इनवर्स टी ये हमें मिला एक्स, फिर minus one by two into t, तो ये आपको मिल जाएगा टेन एक्स अपॉन टू, और ये माइनस और minus plus one by two tan inverse t, ये आपको मिल गया एक्स प्लस सी। और इसे आप थोड़े परिवर्तित रूप में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं वन बाई टू, फिर ये एक्स और फिर ये टेन स्क्वायर एक्स, फिर वन बाई टू, फिर से tan x plus one by two x plus c. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करना था। अगला दिया गया फलन है कॉस क्यूब एक्स। तो इस कॉस क्यूब एक्स को आप लिख सकते हैं, ये दिया गया फलन है कोसेक क्यूब एक्स। इसका समाकलन करने के लिए पहले हम इसे दो पार्ट में स्प्लिट कर लेते हैं। तो इसे आप लिख सकते हैं cosec x into cosec square x. अब फिर फिर इसका हम समाकलन करेंगे। तो ये जो कोसेक एक्स है इसे हम प्रथम फलन और कोसेक स्क्वायर एक्स को हम द्वितीय फलन मान करके इसका आगे समाकलन करेंगे। तो माना दिए गए फलन का समाकलन है आई, फिर integration sign cosec x into cosec square x d x. खंडशः समाकलन का सूत्र, पहला फलन दूसरे फलन का समाकलन, फिर पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का हम समाकलन करेंगे। तो ये आपको मिल रहा है कोसेक एक्स और कोसेक स्क्वायर एक्स का INTEGRATION माइनस कॉट एक्स, तो ये मिल गया minus cot x minus cosec x का आप अवकलन करेंगे तो ये मिल जाएगा minus cosec x cot x minus cosec x into cot x, और फिर कोसेक स्क्वायर एक्स का फिर से समाकलन तो ये आपको मिल जाएगा minus cot x d x. ये माइनस और minus plus और फिर माइनस के साथ मल्टीप्लाई होकर के अल्टीमेटली आपको माइनस ही मिल जाएगा। तो ये minus cosec x into cot x minus cosec x और कॉट एक्स और कॉट एक्स का मल्टीप्लाई होकर के हो जाएगा कॉट स्क्वायर एक्स और फिर ये डी एक्स। तो जैसा कि आपको पता है कि one plus cot square theta ये आपको मिलता है कोसेक स्क्वायर थीटा। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं cot square theta equal to cosec square theta minus one. तो इस सूत्र का उपयोग करेंगे और ये जो कॉट स्क्वायर एक्स है इसको cosec square x minus one से रिप्लेस कर देंगे। तो आपको मिल रहा है minus cosec x into cot x minus integration sign cosec x into cosec square x minus one और फिर ये डी एक्स। ये हमें मिल रहा है minus cosec x cot x minus cosec square x और कोसेक एक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा कोसेक क्यूब एक्स और फिर ये माइनस और minus plus integration sign cosec x d x. ये आपको मिल रहा है minus cosec x into cot x और ये INTEGRATION साइन कोसेक एक्स जो है यही हमारा फ़ंक्शन है आई। तो इसे हम यहाँ पर INTEGRATION आई लिख सकते हैं और फिर प्लस इसका INTEGRATION करेंगे तो आपको मिल जाएगा log of tan x by two और प्लस सी अगर आप यूज करना चाहें तो यहाँ पर प्लस सी लिख सकते हैं। ये हमें मान मिल रहा था आई का, आई राइट साइड पर भी है, लेफ्ट में शिफ्ट कर लेते हैं तो आई प्लस आई आपको मिल जाएगा two i minus cosec x into cot x plus log of tan of x by two plus c. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा i equal to one by two minus cosec x into cot x plus log of tan of x by two plus c. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करना था। अगला फलन दिया गया है cos of square root over x plus one. तो यदि आप square root over x plus one को आप टी मानेंगे तो उसको रिप्लेस करने के लिए dt से आपको फिर से ये फ़ंक्शन मिल जाएगा। तो इसे समाकलन करने के लिए हम वर्गमूल x धन वन का गुणा और भाग करके बैलेंस करेंगे और फिर हम वहाँ पर प्रतिस्थापन विधि का उपयोग करेंगे। तो माना कि दिए गए फलन का समाकलन है i integration cos square root over x plus one d x. So ये क्या square root over x plus one और फिर cos square root over x plus one upon square root over x plus one और डी एक्स। माना कि ये समीकरण एक है।
अब प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे, माना वर्गमूल x plus one या square root over x plus one, इसे हम t मान करके चलते हैं। ये समीकरण दो। दोनों पक्षों का जब आप अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा one upon two square root over x plus one d x equal to d t. तो देखिए डी एक्स यहाँ पर है और अपॉन में square root over x plus one है, तो टी उधर ट्रांसफर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको मिल रहा है d x upon square root over x plus one equal to two into d t. ये प्रतिस्थापन का उपयोग हम समीकरण एक के लिए करेंगे और समीकरण एक कुछ इस तरीके से परिवर्तित हो जाएगा। Square root over x plus one ये आपको मिल गया टी, और फिर अगेन कॉस टी और ये डी टी, तो ये टू डी टी, तो ये मिल गया two t cos t d t. तो आगे दो को बाहर निकाल लेते हैं और ये टी और cos t d t. T को यदि हम प्रथम फलन मान करके चलें और कॉस टी को द्वितीय फलन मान करके आगे सरल करते हैं तो मिल जाएगा टू इंटू पहला फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का हम समाकलन करेंगे। मिल जाएगा टू और कॉस टी, कॉस टी का समाकलन साइन टी, तो ये मिल जाएगा t into sine t minus यहाँ पर मिल जाएगा वन और कॉस टी का अगेन साइन टी, ये साइन टी और फिर डी टी, फिर two into t into sine t और साइन टी का integration cos t, sine t का इंटीग्रेशन माइनस कॉस टी, तो ये मिल जाएगा माइनस और माइनस प्लस कॉस टी और अंदर में आप प्लस सी लिख सकते हैं, फिर बाहर में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमें जो मिला था टू टी की वैल्यू पुट कर देते हैं, ये है square root over x plus one और साइन टी, टी की value again square root over x plus one plus cos square root over x plus one और फिर ये प्लस सी। तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।
अगला फलन दिया गया है x cube into cos of two x square, इसका हमें समाकलन करना है। तो इसको हम इस तरीके से स्प्लिट कर सकते हैं, x इंटू एक्स स्क्वायर और, और cos of two x square. अब इसका यदि समाकलन इंटीग्रेशन आई हो तो इसे हम लिखेंगे x into x square cos of two x square d x. माना कि यह समीकरण एक है। अब यहाँ पर हम पुनः प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे। एक्स स्क्वायर को हम टी लेकर के चलेंगे, x square equal to t माना यह दूसरा समीकरण। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा two x d x equal to d t, या फिर x d x equal to d t upon two. ये तीसरा समीकरण। दूसरे और तीसरे का उपयोग करके पहले का, पहले को हम प्रतिस्थापित कर देते हैं। तो देखिए x डी एक्स यहाँ से आपको मिल जाएगा डी टी बाई टू, तो ये डी टी और बाई टू को मैं इस इंटीग्रेशन साइन के पहले लिख रहा हूँ। एक्स स्क्वायर की जगह हम लिखेंगे टी और फिर cos two, again x square की जगह आप लिखेंगे टी। तो ये इंटीग्रेशन साइन मिल गया, I equal to one by two integration t cos two t d t. अब t को प्रथम फलन और cos to T को अब द्वितीय फलन मान करके आगे समाकलन करेंगे। तो ये वन बाई टू पहला फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे पद का समाकलन। तो आपको मिल जाएगा one by two to t cos t का समाकलन साइन टी, तो ये मिल जाएगा sine two t upon two, फिर minus d t, d by d t into t that will be one, और फिर कॉस टू टी, तो फिर से आपको मिल जाएगा sine two t upon two और फिर से ये डी टी। आगे सरल करते हैं, वन बाई टू टी या इसको टी बाई टू लिख सकते हैं, और ये sine two t minus one by two और साइन टी का समाकलन माइनस कॉस टी, तो ये minus cos of two t upon two.
आगे जब ब्रैकेट ओपन कर देंगे तो ये मिल जाएगा t by four sine of two t. अब यहाँ पर आप प्लस सी लिख सकते हैं, समाकलन नियतांक, और फिर ये माइनस और माइनस प्लस और ये टू टू और टू मिल जाएगा एट, तो one by eight cos of two t plus c. अब यहाँ पर जो t के लिए हमने प्रतिस्थापन का उपयोग किया था उसे पुनः मूल रूप में परिवर्तित कर देते हैं, तो आपको मिल जाएगा INTEGRATION दिए गए फलन का ये i equal to t, it means x square, और ये upon four sine of two t, तो मिल जाएगा two x square plus one by eight cos of two t, t means x square plus c. या फिर इसे आप और सरल करके या ब्रैकेट के फॉर्म में लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं one by two x square sine of two x square plus one by four into cos two x square plus c. तो ये दिए गए फलन का हमें समाकलन प्राप्त हुआ। अगले प्रश्न में दिया गया है x square into tan inverse x. तो आईलेट हमने जो फार्मूला पढ़ा था उसमें इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पहले आता है या इनवर्स फंक्शन पहले आता है और फिर बाद में अलजेब्रिक फंक्शन आता है। तो ये जो टेन इनवर्स एक्स है इसे प्रथम फलन और एक्स स्क्वायर को हम द्वितीय फलन मान करके खंडशः समाकलन के सूत्र का उपयोग करते हुए सरल करेंगे। तो माना दिए गए फलन का जो समाकलन है ये आई, तो पहले प्रथम फलन जिसे हम मान रहे हैं उसे हम पहले लिख रहे हैं और फिर ये tan inverse x, x square और ये डी एक्स। तो समाकलन करेंगे तो पहला फलन दूसरे फलन का समाकलन, फिर माइनस साइन और ये d by d x of tan inverse x integration sign x square d x और फिर इस पूरे फलन का समाकलन। तो ये आपको मिल जाएगा टेन इनवर्स एक्स और एक्स स्क्वायर का समाकलन एक्स क्यूब अपॉन थ्री, फिर माइनस टेन इनवर्स एक्स का जब आप अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one upon one plus x square और एक्स स्क्वायर का समाकलन एक्स क्यूब अपॉन थ्री और फिर ये d x. X cube upon three tan inverse x और यहाँ से आप वन बाई थ्री ये INTEGRATION साइन के पहले निकाल सकते हैं और ये आपको मिल गया x cube upon one plus x square d x. इसको हम आंशिक भिन्न के रूप में लिख करके सरल करेंगे या आप इसे भाग देंगे तो आपको वो भिन्न के रूप में मिल जाएगा। तो ये x cube upon three tan inverse x minus one by three integration sign, इसे आप लिख सकते हैं x minus x upon one plus x square.
और फिर इसका समाकलन। तो ये मिल गया आपको x cube upon three tan inverse x minus one by three x का समाकलन सिंपली आपको मिल जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू। और इस फलन में यदि आप वन प्लस, चलिए माना one plus x square equal to t, तो आपको मिल जाएगा two x d x equal to d t या फिर x d x equal to d t by two. तो ये x d x को हम डी टी बाई टू लिख सकते हैं और वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी लिख सकते हैं। तो ये आपको मिल गया minus integration sign d t upon two और ये टी। तो ये मिल गया x cube upon three tan inverse x minus, इसे यदि आप मल्टीप्लाई कर देंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो मिल जाएगा minus x square upon six minus और minus plus one by two d t by t, इसका INTEGRATION है, मिल जाएगा log t, log t plus c. X cube upon three tan inverse x minus x square upon six plus one by two log t. तो हमने वन प्लस एक्स स्क्वायर को हम लोगों ने टी माना था। तो ये हमें जो प्राप्त हुआ है यह दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है x का power four plus one upon x square plus one plus tan inverse x, इस दिए गए फलन का हमें समाकलन करना है। तो ये एक अलग फलन है और ये एक दूसरा फलन है। तो माना दिए गए फलन का समाकलन है i, तो इसे हम लिख सकते हैं x का power four plus one upon x square plus one d x plus integration sign tan inverse x d x. तो माना कि ये I one plus I two है, ये पहला फंक्शन I one और ये दूसरा फंक्शन आई टू। तो पहले हम I one के लिए हल करते हैं। X का power four plus one upon x square plus one d x, ये इस फॉर्म में दिया गया है। तो आगे सरल करने के लिए x का पावर फोर, इसमें हम माइनस वन इसमें वन सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं और वन ऐड कर रहे हैं। तो वन ऐड करेंगे तो मिल जाएगा टू और अपॉन ये एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब देखिए एक्स का पावर फोर माइनस वन को हम एक्स स्क्वायर प्लस वन और एक्स स्क्वायर माइनस वन के रूप में ब्रेक डाउन करके आगे सरल कर सकते हैं। तो ये आपको मिल जाएगा x square plus one into x square minus one upon x square plus one और फिर plus two upon x square plus one. इस पूरे पद का हम समाकलन कर सकते हैं। अब देखिए ये एक्स स्क्वायर प्लस वन और एक्स स्क्वायर प्लस वन ये कैंसिल हो जाएगा तो अल्टीमेटली ये आपको इस फॉर्म में मिल रहा है एक्स स्क्वायर प्लस वन और plus two upon x square plus one इस फॉर्म में। ये दोनों कैंसिल हो जाएगा एक्स स्क्वायर इसको सरल करेंगे तो ये पद और ये पद कैंसिल हो जाएगा, आपको अल्टीमेटली मिलेगा एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो integration sign x square minus one d x plus two d x upon x square plus one, इसे हम इस रूप में लिखते हैं। इसे अब और आगे सरल करेंगे तो एक्स स्क्वायर का समाकलन एक्स क्यूब अपॉन थ्री और फिर ये माइनस एक्स और फिर प्लस ये आपको मिल जाएगा two tan inverse x plus माना कि ये सी वन है। ये दूसरी स्थिति, ये दूसरा समीकरण। अब हम आई टू के लिए सॉल्व करते हैं। ये हमें जो मान मिला था ये I one का मिला था। तो I two equal to integration sign tan inverse x d x. तो इसे हम कंसीडर करके चल सकते हैं कि ये tan inverse x into one है और इस टेन इनवर्स एक्स को प्रथम फलन और वन को हम द्वितीय फलन मान करके आगे खंडशः समाकलन का सूत्र का उपयोग करेंगे। तो पहला फलन, दूसरे फलन का समाकलन, फिर पहले फलन का अवकलन, दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे फलन का समाकलन। आगे सॉल्व करेंगे तो ये मिल जाएगा tan inverse x into x, फिर minus integration sign one plus x square और यहाँ से आपको मिल जाएगा एक्स डी एक्स। ये मिल रहा है x into tan inverse x और यदि आप इसमें टू मल्टीप्लाई कर दें और टू डिवाइड कर दें तो ये मिल जाएगा two x d x upon one plus x square.
तो हर वाले पद का जब आप अवकलन करते हैं और आपको अंश में दिया गया पद मिलता है तो इस पूरे फलन का समाकलन लॉग ऑफ हर में जो फलन दिया गया है वह होता है। या फिर आप इसको वन प्लस एक्स स्क्वायर को आप टी मान करके भी सरल कर सकते हैं। तो ये आपको मिल जाएगा x into tan inverse x minus one by two log of one plus x square plus c two. तो माना कि यह तीसरा समीकरण है। ये आपको आई टू का मान मिला था। अब आई का मान I one plus I two इस रूप में लिखा हुआ है। तो दिए गए फलन का समाकलन हम दोनों का योग कर देते हैं। I one that is x cube upon three minus x plus two tan inverse x plus c one plus I two, तो ये है x into tan inverse x minus one by two log of one plus x square plus c two. C one plus c two को ऐड करके हम एक नया कांस्टेंट बना देते हैं सी थ्री। तो यहाँ से आप इसे लिख पाएंगे integration equal to x three upon three minus x plus two into tan inverse x, और यहाँ पर ये एक्स है तो plus x tan inverse x minus one by two log of one plus x square plus c one plus c two, यहाँ पर हम लोगों ने लिख दिया सी थ्री, जहाँ c three equal to c one plus c two. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।